अगामी वर्ष का वित्ति वीवरन तो पेश करता ही है साथ ही यह सरगार का आरथी एजेंडा भी तैकरता है हमारी सरगार की वित्ति नेतियां यह प्रात्मिता क्या हो इसके लिए हमने के समगर विकार के लक्षे को असिल करने के लिए आने वाले वर्थ में कौन कौन से दूर गामे कदम उठाना चाहते हैं इसका बहरा देने जे पहले ये समीशिन है कि मैं देश की आरतिक इस्तिति के सची तश्विर आपके सामने पेश करूँ इसका जिक्र करने का कारण ये भी है कि हमारी संग्री वर्ष्टा में राजियों की वितिस्तिति काफी हद तक केंदे सचागे नेतियों एवों 99 पर नेवर करती है आर्थ देश के अर्थ दर्ष्टा के अधिकतर सूचनांग ये संकेत दे रहे हैं कि वर्तमान में अर्थ दर्ष्टा पुरे दौर से गुज़र रही है विस्ट बैंक, आईमेफ, अम एडिवी के विकार दर्थ के अनुवानों को डाउंगेड किया है सेम, केंजर सेगार के आर्थिक सर्वे, दोएवनीस बीच के अनुशार, देश की जीडीपी ग्रोथ पांच परसेंट रहने का अनुवाने थे देश में गरुज़गारी की दर्थ वर्ष 17-18 में, पिछले 45 वर्ष्टा में, सहबादिक 6.1 परतिशत दर्थ की गई है लंबे समय बाद उबोग तक माँ गटी है, इंडेक्स ऑफ इंडेस्टियल प्रोडेक्शन, मैनुफेक्ट्रिंग, एवम करिस्ट्रेक्शन सेक्टर के आंकरे भी निरह जनक है महेंगे की दर्थ दिसंबर 19 में, 7.35 परतिश से दर्थ हुई है, यहां तक कि कसी की विविकार दर्थ थमसी गई है उप्युक्त सभी आंकरों से इसफ़ष्ट है, कि देश की अर्थ परस्था परतिश से उत्तर गई है यहां में करना चाहूंगा, नोट बंदी से बरवाजी पर मुझ बोलते नहीं, GST के जटकों पर मुझ खोलते नहीं उनके आंकरे दिखाते हैं उन्हें आईना, वो फिर भी मुख करकर सच को तूलते नहीं कि देश सरकार की गलत नेते हुए कार्ण, जाजिसमें जो गिड़ावट आ रही है उचके खामियाजे की रूप में हमारे प्रदेश को जो शेरिन सेंटरल टेक्स मिलता है उचमें 10,362 करोड रुपे जैसे आजबिया इसे रुपे लेकर के एर इंडिया बीपीचेल में निवेश करके भी निवेश करके एलाइसे में इस्टेदारी कम करके जब की राजियों के पार कोई विकल्प नहीं है लेकिन मानने अदक्स माद है मैं इन चुनोते हो कि बावरूत भी मानने सद्रिन को यह विस्टार दिलाना चाहता हूँ कि राजियों का यह कथन की मेरी यह प्रबल कामना है कि हर आंका अरासू पहुंच सकूँ मुझे यह उनका कतन हर पल प्रिजित करता रहेगा क्योंकि हमें एसास है कि प्रदेश राजियों ने विस्टार करके मुझे तीसरी बार मुख्यमद की रूप में राजिय की सिवा करने का अक्सर दिया इसलिए इस बजट में हमने कौशिश की है कि विकास की रहा बादित नहों पिछ्टी सरकार के वित्य कुप पबंदिन के कारण हमें विराशत में लगब तीन लाग दस हजार कोड के करद्स तो मिले ही हैं इसके साथ ही लगब तेरा हजार कोड रुपे के सिरीकर्ज की कार्यों के बुक्तान का भारवी हमारी वरत्मान सरकावत छोड़ दिया गया जिसके चलते खुज विवागों के कॉंटेक्टर्स के बुक्तान समय पर नहीं हो पाए गत बज़त में हमने जन गोशना पत्र में लिए गए संकल्पों की दिसा में कई बड़े बड़े कदम उठाये थे किशानों के लिए एक हजार करोड रिपे का कत्रक कर लान कोस सहिकार देन माफी घर के पास फास्त स्ववदाओं के लिए दंता क्लिनिक मैलाओं को उत्तान के लिए एक हजार करोड रिपे के इंद्रा मैला सक्तिन दी एक लाख युवाओं को कुल एक हजार क्रोड रुपे के उपलब करवाने के लिए मुख्यमद्र युवा रोजगार योजना प्रदेश के निवाशियों के लिए राजतान जन आदार योजना और राज़ें पहली बार विराज सफलता के साथ आईजित हुए राज़े खेल इसके उधारन है हमने इस बज़ट में भी ठोच कारियोजना प्रसिस करने के प्यास किया है अद्धिक समाज है हमारे लिए संपूर राजतानिक परिवार के तरह है और इस परिवार के लिए मैं साथ संकल्ब को इस बज़ट की पात्मिकता में बताना चाहता हूँ पहला संकल्ब निरुगी राजिस्ता दूसरा संकल्ब संपन किसान तीसरा संकल्ब मैला बाल एवं रद कल्यान चोता संकल सक्सम मर्दूर चातर युवा जवार पांता संकल शिक्सा का परिधान छटा संकल पानी बिजली और वसटकों का मान और साता संकल कौसल एवन तक्निकी प्रदान मन जव係र इडिक्स मदय पहरा शुक्ष मिरूगी कौया कि हमारी सद्यों पुरानी मानने तक आगे रखते हुए हम ये बजड शष्षल राजिस्तान को समझगेश करते हैं राजप्रिता मात्मा गानी ने भी कहा है ये स्वार्श्थ है जो हमारी असली धन है इस स्वार्थ की है, जो हमारा अतली धन है, सोने और चांदी का मूले इसके सामने कुछ भी नहीं है, निरोगी राजतान के प्रतम संकल को पूरा करने के लिए हमारी कारियोजन संदन के सामने रखी जा रहे है, चिक्षितान स्वार्थ, कि इससे जुड़े सभी विभागों क कावाने के क्रम में, मुख्यमुद निसुल्क दवा योजना, निसुल्क जाच योजना, जनता क्लिनिक, आईश्मान भारत, मात्मा गांदी, राजस्तान, स्वास बिमा, आदी, योजना है, हमारी इस प्रतिबत तको दरसाती है, इसी करी में हमने दिसंबर 1219 से, निरोगी कोशिश रहेगी, कि बिमारियों के प्रेविंशन पर फोकुस किया जाए, इस अभ्यान को गत्ती प्रदान करने के लिए, मैं, एक सु करोड़ रुपे के निरोगी राजतान प्रबंदन कोश के गटने की गोशना करता हूँ, जिसके उप्यों के लिए, जिसा निदेश अल ने तो दिये जाएंगे, माने दिक्समदे जैसा कि आप जानते हैं, समस्त प्रांतवाशियों को निरोगी रहने के लिए, सही जीविन सहली अपनाने में सक्थम करना ही, हमारा इस अभ्यान का मूल मंत्र है, अगले वर्ष, सब्पून डास्तां जे नागरिकों का डिजिट इस समय पर इलाज पारम हो सके, जाजी के प्रतिक नागरिकों सुद्ध खादे ख्रामगरी उप्लब्ध हो, ततावस्वस्थ जीवन विरतित कर सके, इसे तू मिलावट खोरों के विरुद करे कदम उठाये जाएंगे, जिसके तहत प्रतिक से एक ऑथरटी के गटने की गो में एक लैब का भी गटन के जाएगा, जिसमें नमोनों की रिपोर्ट आउन लाइन दी जाएगी, साथ ही, मिलावट खोरों के विरुद तवरित कानुनी कारवई है तू अलग से फास्ट ट्रेक पोर्ट इस्ताबिद के जाएंगे, हमरे दोरा टारम की के निसुक दवा य इस सम्मान की बात, इसके लिए मैं राजे के सबी चिकिस्तकों, नर्स्टिंग कर्मियों, फादमिस्तों, एवं थमंदित अधिकारियों, क्रमचारियों को बढ़ाई देता हूं, साथ ही आवान करता हूं, कि भी बजट के हमारे पहले संकल्प, मिलों की राज्टान के सपन को साकार करने में अपना पूर्ण योगदान दें, पिपार सीटी वे फ्रोजी के राज्टी एस्पिताल को जिला चिकिस्ताले के दर्दा दे जाएगा, राज्टी चिकिस्ताले ओशिया में मदरन चाइल्ड के सेंड़ खोला जाएगा, साथ ही सांचों जिला जालोर, तार मंत्री निसुल दवा योजना में कैंसर, किर्दनी और लिवर की दवायों को भी सामिल कर रहे, निसुल दवायों की संग्या सास्तर नौ कर दी है, राज्टी में कैंसर की प्रभावी मॉनिटिंग के लिए कैंसर रजिस्ट्री सिस्टम प्राइगा, इसमें राज्टी एम कैंसर के मरीदों का पंजियन अनिवारी होगा जिससे भवच्छे में कैंसर होगियों को इलाज रेदू उन्ची तमाध गरस्तन में सकेगा जाजी में जहां भी पीपी मोड तंबो होगा वहां के जीला चिकिस्ता अलव में की स्वाइं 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 की स करवाने के क्रम में कुल एक हजार बैट बड़ा जाने के मैं गोशना करता हूँ गद बजब में मैंने स्री गंगानगर अलवर बासवाड़ा बारा बूंदी एवं चितोर गज में नवीन मेडिकल कॉलेज की गोशना की थी बतादे को खुशी है कि उप छे मेडिकल कॉलेज सही कुल पंदरा नवीन मेडिकल कॉलेज स्रीकट हो चुके हैं इन सबी मेडिकल कॉलेज के लिए बूमी आवटन की जा चुकी है अगले चार वरस में इन कॉलेज का निर्मान पूरा किया जाएगा जिस पर लगबख 5,000 कुरूर रुपय का वैभ होगा इस पर किंद्र सकार की 60% बागिदाजी लगबख 3,000 कुरूर रुपय वराज़ सकार की 40% बागिदाजी लगबख 2,000 कुरूर रुपय होगी मुझे सदन को माने अध्यक्स मादे बता दे के खुशी है कि राज़े के पहला में दूसरा हार्ट टांस्प्रांट SMS ओर्पिटल जैपूर में किया गया है इसके लिए मैं चिकिस्तकों की टीम को बनाई देता हूँ वर्तमान में SMS होस्पिटल जैपूर एवं मतदर मातपूर होस्पिटी की साले जोदपूर अंग प्रतरवन लिए अधिक्रत है साथ यव उद्यपूर, कोटा, अजमेर, विकानेर के चिकिस्ता महाविजयालें के समन मुक्ति चिकिस्ता लेख को और्गन रिट्रीवल सेंटर के रूप में विक्षित अनुसूषित किया जाएगा स्वाई मान चिकिस्ता महाविजयालें जैपूर में लिवर टांसमानी सुविदा प्रार्म करने के लिए गैस्ट्रो सर्जी विवाग की स्थाब में की जाएगी इसके लिए इंस्ट्यूट आप लिवर एंड बिलिरी साइंसेज नियू दिली के साथ M.O.E.U किया जा चुका है साथ ही आगामी वर्ष में यहां अंग प्रतर उपर विवाग भी प्रार्म किया जाएगा इसके लिए सर्जीकल गैस्ट्रो एंट्रो लोजी के सायक आचारे के चार पर स्विकत के गए इसके लाव मावेजरा में जूनियर रेजिडेंट के 69 पदों को सीनियर रेजिडेंट में क्रमोनल किया जाएगा जोदपुर के M.D.M. अस्पिताल में गत वर्ष कैटलाव की स्विकताव में की गई थी आगाम वर्ष में यहां पर पीडियर टिक्ष कैटलाव की स्विकताव में की जाएगी दो वर्ष में पूर्ण हने वाले श्कारे पर 28 कोर्ष के खच होंगे स्विकताव जैपूर में नूकलर मेडिसन विबाग की जाएगी इन पर दो वर्ष में 20 कोर्ष का वैगा होगा साथ ब्रेन, टूमर, सेरिबरल, एंजियोग्राफी, एवो इस्टिंटिंग के रोगियो इस फ्रंस्तान बनके त्यार है, इसमें हाली में OPD प्रारम कर दिया गया है, इसे अगले वित्य वर्ष में संपूर्ण अधुनिक उप्टरों इसा लीनियर अक्सिलेटर, मॉडूल अप्रेशन थियेटर के साथ, शुचेवर उपसे चलाए जाएगा, इस फ्रंस्तान के ब इसमेजर दो सवया है, इसमेजर खमने के उसमें संपुनिक थाएगा,, इसमेर उपसे आङःईர को को जोड़े है, इसमें स्राएवर भीक व czy मेरा रज़